नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ नम्रता और मेरे साथ है मेरे सहयोगी अपूर्व। देखिए, बिहार में जैसे जैसे चुनावी घमासान का काउंटडाउन शुरू हो रहा है, बहुत कम वक्त अपूर्व रह गया है कि पहले चरण का मतदान होना है।
बिल्कुल।
आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला लगातार जारी है। कोई भी नेता किसी भी दूसरे नेता को नहीं बख्श रहा है। दूसरी पार्टी के नेताओं पर लगातार आरोप लगाए जा रहे हैं। अब देखिए, भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष है तेजस्वी सूर्या, जिन्होंने तेजस्वी यादव पर सीधा प्रहार किया है। दरअसल तेजस्वी यादव ने अपने घोषणा पत्र में रोजगार देने की बात कही है, तो तेजस्वी सूर्या क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि जो आदमी, जिस आदमी को एक दिन की भी नौकरी का कोई अंदाजा ना हो, कोई अनुभव ना हो, वो रोजगार की बात कर रहा है।
हम्म। सही बात है, बिल्कुल सही बात है।
अपूर्व,
देखिए उन्होंने ये कहा ज़रूर है, लेकिन ठीक है, अब अब यही तरीका है ना इस समय सियासत का ना, आ, एक दूसरे को कितना नीचा दिखा सकते हैं बयान में। लेकिन आप देखिए ना, उन्होंने जो जो कहा है वो काफ़ी हद तक सही भी है कि जो खुद राजनीतिक रूप से बेरोजगार हो गए हैं वो 10 लाख नौकरियों का दावा कर रहे हैं, वो भी पहले ही कैबिनेट में। अरे कोई हलवा थोड़ी ना है, आए और 10 लाख नौकरी दे दी। अगर ऐसे ही 10 लाख नौकरियाँ इतनी आसानी से दे दी जाती तो मौजूदा सरकार नहीं दे पाती क्या? या फिर वो देना नहीं चाहती? ऐसा तो नहीं होता ना। कौन फ्री में, कौन फ्री में ऐसा करना चाहेगा कि 10 लाख नौकरी पड़ी और हम नहीं देना चाहते?
मतलब और मतलब अपूर्व देखिए, नीतीश कुमार कह रहे हैं कि पंद्रह साल के मैंने अपने शासन में छह से सात लाख नौकरियाँ दी हैं और ये आए हैं कह रहे हैं।
हाँ, ये आए हैं, हाँ, नए नए आए हैं, अभी सरकार भी नहीं बना पाए। अब तेजस्वी सूर्या ने कहा है कि भाई जब सरकार बनाने का मौका मिला, काम करने का मौका मिला तो काम की जगह कांड करने लगे और अब खुद राजनीतिक रूप से बेरोजगार हो गए हैं तो अब ज्ञान दे रहे हैं कि हम पहली कैबिनेट में आके 10 लाख नौकरियाँ दे देंगे। ये सिर्फ झूठ है और अपनी राजनीतिक बेरोजगारी को दूर करने के लिए बेरोजगारों को ये झूठे सपने दिखाए जा रहे हैं और कुछ नहीं है। ये एक दूसरे पर सीधा आरोप प्रत्यारोप हैं और मुझे लगता है कि हाँ, जहाँ तक 10 लाख नौकरियों के वादे का अगर अगर सवाल है तो उस पर मैं सहमत हूँ तेजस्वी सूर्या से कि इतना हलवा नहीं है। 10 लाख नौकरी आते ही जो 15 साल से वहाँ पर सत्ता चला रहा है वो इतने लाख रोजगार नहीं दे पाए और आप आते ही पहली कैबिनेट में कैसे दे देंगे?
हम्म हम्म
कोई जादू की छड़ी तो है नहीं कि आप आएँगे और घुमा देंगे।
दरअसल क्या है ना, हाँ देखिए, लेकिन क्या है ना, नीतीश कुमार को लेकर बहुत सारे तबके ऐसे हैं जो नाराज बताए जा रहे हैं।
हम्म।
इनमें प्रवासी मजदूर भी हैं। उनका ये कहना है कि जब कोविड हुआ और हम बेसहारा हो गए, जब हम बिहार आने वाले थे, हमारे मुख्यमंत्री ने कुछ नहीं किया।
हम्म।
उसके बाद अब वोटों के लिए हमें रोक रहे हैं, अभी भी रोजगार नहीं दे रहे हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि तेजस्वी यादव उसको भुनाने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल, देखिए, और वो वो जायज़ भी है ना, वो जायज़। आप विपक्ष के नेता होते हुए आप क्या कोशिश करते हैं कि जो एक वर्ग मौजूदा सत्ता से नाराज़ है, जो परेशान है, आप आप उसको सपने दिखाओ, आप उसको ये बताओ कि हम आपका दर्द दूर करेंगे, उसमें कुछ गलत नहीं है, वो सही कर रहे हैं।
हम्म।
बीजेपी कौन सा कौन सा ऐसे दावे नहीं करती है? बीजेपी भी तो अपने घोषणा पत्र में ऐसे ही दावे करती है, कौन सी पार्टी नहीं करती? जेडीयू भी, उसको भी मौका मिलेगा ऐसे ही वो दावे करेगी। आप तो उसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन हाँ थोड़े से तथ्यात्मक रूप से आपको थोड़ा सही होना चाहिए, क्योंकि आप जो आपने जो बोल दिया है फिर आप वो अगर आके नहीं करेंगे तो भी आपके कान पकड़ लिए जाएंगे।
हम्म।
तो और जो जो बोला है वो थोड़ा रियलिस्टिक दिखना भी चाहिए ना।
बिल्कुल सही बात है।
हम, हम लोग कोई बच्चे तो है नहीं, या फिर वहाँ के लोग कोई बच्चे तो है नहीं कि उनको ये ना समझ में आती हो चीज़ें।
सही बात है।
चलिए ठीक है, लेकिन ये अभी अभी तो दो जो है चरण का चुनाव बाकी है।
चरण का मत हाँ।
अभी ये बेरोजगारी, खुद बेरोजगार हैं, कांड कर दिया अभी तो, और कांड कांडी कांडी अभी बयान आएंगे, अभी तो कुछ भी नहीं है ये।
भाई देखिए, जैसे वादे तेजस्वी यादव कर रहे हैं या जो बाकी नेता कर रहे हैं, आप समझिए, सोचिए, परखिए और अंदाजा लगाइए, उसके बाद ही अपना कीमती वोट मैं कहूंगी वो डालिए।
हम्म। कीमती वोट, बिल्कुल।
और तेजस्वी यादव पर जिस तरीके से तेजस्वी सूर्या ने कमेंट किया है, क्या सोचते हैं ये भी जरूर बताइएगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। अपूर्व, बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए।